आज मैं आप लोगों के लिए ले करके आए हूं पुलो पुलो जो खाने में जितना टेश्टी है बनाने में उतना ही आसान है और साथ में एकदम सिंपर टेश्टी राइता तो चलिए इसको बनाती हूं इसके बनाने के लिए मैं एक कप धन्यापती लिए हूं धन्यापती को अच्छे से दो करके लिजिए और इसमें जो थोड़े हलके डंठल लगे रहता है उसको लगे रहने दीजिए जो बहुत मोटे है उसको निकाल दीजिए और आधा कप पुदीना के पत्ते सभी को अच्छे से दो करके मैं ले रहे हूं यहाँ पर पुदीने के पत्ते को आप यहां पर मैं ग्रेट किया हुआ ताजा नारियल ले रही हूँ ताजे नारियल को मैं इस तरह से ग्रेट कर ली हूँ और यह लगवक तीन से चार टेवल स्पून होंगे आप इसके बदले इसके चोटे चोटे स्लाइश या टुकरे भी काट करके डाल सकते हैं लेकिन डालने जरूर इसे बहुत ही अच्छे टेस्ट और फ्लेवर दोनों ही आएंगे यहां पर मैं सिर्फ दो हरी मिर्ची डाली हूँ आप जैदा तीका पसंद करते हैं तो जैदा भी डाल सकते हैं यहां पर लहसुन चार से पांच लहसुन डाल दे कलिया और पानी डाल करके इसको एक जाएंगे इसलिए फ्रेज में रख लीजिए यहां पर मैं पहले से दो कप बासमती राइस लांग राइस होते हैं इसको वाश करके अच्छे से रखी हूँ पहले आधा गंटा जरूर पहले वाश करके रख ले अच्छे से राइस फुल जाता है तो अच्छे लंबे-लंब खिले खिले बद्दे हैं अब यहां पर मैं ताजा एक कप दही ले रही हूँ अब देख रहे हैं दही की मातरा अब दही एकदम ताजा होना चाहिए इसमें एक चमच जीरा भूना जीरा पौडर धनिया पौडर और बिर्यानी मसाला इन सभी को डाल करके अच्छे से मिक्स कर देजिए इसमें अभी मैं नमक नहीं डाला है और आपने देखा धनिया और पुदीना का जो पेष्ट बना करके रखी हूँ इसमें भी मैं नमक नहीं डाले हूँ इसको साइड में रखिए अब यहां पर मैं प्रेशर कुकर को गरम कर ली हूँ इसमें वन फौर्थ कप पाप शुरुद गी डालें और अच्छे से घी को गरम होने दीजी गी की गरम हो जाने के बाद दो हरी इलेंची, एक कालीमोटी इलेंची, लॉंग, 3-4, तेजबता और जीरा इन सबी को अच्छे से पकने दीजी, इन सबी के पक जैने पर यह जो धनिया और पुदीना का पे बीच बीच में इसे चलाते रही है जिससे यह जले नहीं आप देख रहे हैं यह एक जगह हो गया है अच्छे से ड्राय लग रहा है अब गैस को मैं आफ करती हो और इसे ठंड़ा होने के लिए इंदजार करते हूं चार से पांच मिनेट के बाद ये थंडा हो गया है कूकर हमारा थंडा हो गया है और गैस अभी भी आफ है अब इसमें हमने जो दही का पेष्ट बना करके थैर किये हैं दही में सारे मसाले मिक्स करकर इसको डालते हैं अच्छी तरह से इस धनिया पुदीना का जो मसाला है इसमें मिक्स कर देते हैं अच्छे से मिक्स कर देने के बाद हम लोग गैस को आउन करते हैं ताकि हमारा दही फटे नहीं अगर गरम में हम लोग दही डालेंगे तो दही फट जाएंगे इसको लीट लगा करके धीमी आच पर पकने दीजिए अच्छे से देख रहे हैं पक चुके हैं हमारा घी उपर आ गया है ये दही मसाला भी अच्छे से पक गया है अब इसमें राइश को डाल करके अच्छे से इसको भूनना है हमें और हमेशा आच को धीमी रखनी है जिससे कुछ भी हमारा जले नहीं अच्छे से चावल के साथ सभी मसाले को भूनिए धीमी आच पर चार से पांच मिनट में इस तरह से ये चावल मसाले के साथ अच्छे से सेट हो जाते हैं और ड्रैसा होने लगता है तब इसमें पानी डाल रही हूँ मैं जार को क्लेन करते हुए पानी ली हूँ इसलिए आपको पानी ऐसा नजर आ रहा है और यहाँ पर दो कप राइस में मैं यहाँ पर तेन और आधा कप साढ़े तेन कप पानी डाल रही हूँ पानी की मातरा आप अपने चावल की क्या क्वालिटी है उस पर भी डिपेंड करता है साड़े तीन में नहीं होता है तो चार भी डाल सकते हैं नमक और घीट फलका सा एक चमच घी डाल करके मिक्स कर रहें और थोरा सा गरम हो जाने पर लीड लगा करके 2 सीटी आने तक पका रही हूँ मैं जब तक चाबल पकता है तब तक यहां पर दोस्री तयारी करते हैं यहां पर फिर डेट कप मैं दही ले रही हूँ ये भी ताजी दही ले ये थोड़ी मोटी दही नहीं है मेरी पतली दही है और आपके पास अगर मोटी दही है तो इसको आप थोड़ा सा पानी डाल करके पतला कर सकते हैं मेरा पाले से ही पतला है इसलिए मैं इसमें पानी नहीं डाल रही है और सफेद नमक, काला नमक, भूना जीरा पॉर्डर डाल करके अच्छे से इसको मिक्स कर देजिए यहां एक पैन में मैं तेल गरम कर रहे हूं और इसमें कुछ काजू अब देख सकता हैं दस बारा काजू होंगे लगभग इसको गॉल्डन होने तक रोष्ट करके निकाल लीजिए और इसी तेल में इस तरह से पतले पतले लंबे लंबे प्याज को काट करके पुरा डार्क होने तक इसको फ्रै कर लीजिए डार्क हो गया है अब इसको मैं दूसरे प्लेट में निकाल ले रही हूं और इसी तेल में थोरा सा हिंग लहशून और बारी कटे हुए प्याज को मैं पका रही हूं इस प्याज को डार्क नहीं करना है, हलका सा ही भूनना है बस हो गया, ये प्याज हमारा रेडी है, अब इस दही में डाल दीजिए अच्छे से मिक्स किजिए, और इसी तेल में थोरा सा जीरा प्याज निकाल करके तेल बच जाएंगे, जीरा, करी पता और लाल मिर्च पका करके इस पर डाल दे रही हूँ मैं, पस हमारा सिम्पल सा टेश्टी रायता बन करके तैयार हो गया, देख रहा है कितने अच्छे लग रहा है, खाने में भी उतने ही टेश्टी है और बनाने में तो देख लिया, क्विकली बन गया है रहता तैयार है, इधर कुकर खुल गया, मैं इसे सर्व कर ली हूँ एक प्लेट में, इस तरह से हमारा पुला भी तैयार है, इस तरह से गार्निस कर दीजिए, इस डार्क ओनियन से, प्यास से, और फ्राय काजू से, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, धेर सारा शेर कीजिएगा, थैंक यू